National Pension Scheme और Atal Pension Yojana, ये दोनों ही वैसे तो है Pension Scheme, लेकिन दोनों ही एक दूसरे से काफ़ी अलग थलग है। और आज इस वीडियो में मैं आपको इन्हीं दो स्कीम की डिफरेंशिएशन के बारे में बताने वाला हूं। आपको डिफरेंशिएट करके दिखाने वाला हूं किस तरह से Atal Pension Yojana और NPS एक दूसरे से कितने अलग है और इन दोनों ही स्कीम में से कौन सी स्कीम आपके लिए बेहतर होगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Biraj और आपका स्वागत है मेरे चैनल biraj ki baatein में। तो चलिए आज की वीडियो को फटाफट शुरू करते हैं। सबसे पहली डिफरेंस है एज ऑफ ज्वाइनिंग और नेशनलिटी। National Pension Scheme को कोई भी भारतीय नागरिक खोल सकता है और भारतीय नागरिक के साथ साथ नॉन रेसिडेंट इंडियंस यानी कि एनआरआईज भी National Pension Scheme के तहत अपनी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। National Pension Scheme में जो मिनिमम एज है वो है 18 साल और जो मैक्सिमम एज है वो है 55 साल। मतलब 18 साल से नीचे यानी कि माइनर NPS अकाउंट में अपनी इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता और जिसकी उम्र 55 सालों से ऊपर हो गई है तो वो व्यक्ति भी NPS अकाउंट में अपनी इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकता। लेकिन Atal Pension Yojana को केवल और केवल भारतीय नागरिक ही खोल सकता है, एनआरआईज Atal Pension Yojana को नहीं खोल सकते हैं। और Atal Pension Yojana को खोलने के लिए भी जो मिनिमम एज है वो है 18 साल और जो मैक्सिमम एज है यहाँ पर वो है 40 साल। मतलब Atal Pension Yojana को भी माइनर नहीं खोल सकते और जिनकी उम्र 40 साल से ऊपर हो गई है तो वो व्यक्ति भी Atal Pension Yojana में अपनी सब्सक्रिप्शन नहीं ले सकते, मतलब Atal Pension Yojana को नहीं खोल सकते। दूसरी डिफरेंशिएशन है government backing. Atal Pension Yojana fully government backed एक योजना है, मतलब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा इस पर सिक्योरिटी प्रोवाइड की हुई होती है। लेकिन NPS की जो स्कीम है ये गवर्नमेंट की बैक्ड वाली स्कीम नहीं है, मतलब इसमें गवर्नमेंट की सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं की होती है। NPS की जो टीयर टू अकाउंट है वो उसमें जो भी हम कंट्रीब्यूशन करते हैं वो कंट्रीब्यूशन सीधे सीधे मार्केट यानी कि इक्विटी मार्केट में इन्वेस्ट हो जाता है और वहाँ जो रिटर्न है वो भी फिक्स नहीं होती। तो इस हिसाब से Atal Pension Yojana एक सेफ स्कीम है in comparison to National Pension Scheme. तीसरी डिफरेंस है पेंशन की गारंटी। Atal Pension Yojana जैसे कि मैंने दो नंबर पॉइंट में आपको बताया, एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा बैक्ड स्कीम होती है और यहाँ पर जो भी पेंशन अमाउंट है वो भी फिक्स्ड होती है और वो गारंटीड होती है, मतलब चाहे कुछ भी हो जाए after achieving 60 years of age under Atal Pension Yojana हमको पेंशन मिलेगी। और जो पेंशन अमाउंट है वो पांच प्रकार से होती है, 1000, 2000, 3000, 4000 और 5000 अंडर Atal Pension Yojana. और जिस भी पेंशन अमाउंट को हम सिलेक्ट करते हैं at the time of our subscription तो वो पेंशन अमाउंट तो हमें मिलेगी ही, चाहे कुछ भी हो जाए। लेकिन NPS में अगर हम कंट्रीब्यूशन करते हैं तो पेंशन अमाउंट यहाँ फिक्स नहीं होती है। यहाँ जो पेंशन अमाउंट है वो मार्केट रिटर्न के बेसिस पर होती है और मार्केट जिस तरह से रिटर्न प्रोवाइड करेगा उसी की बेसिस पर हमें पेंशन अमाउंट भी हमारी पेंशन अमाउंट डिसाइड की होती है।
Atal Pension Yojana में जो भी अमाउंट हम कंट्रीब्यूशन करते हैं उस अमाउंट को at the time of maturity, मतलब जब हमारी साठ साल हो जाती है तो हम उस पे से कुछ भी पैसे नहीं निकाल सकते और हमें पेंशन लेना ही होगा, जो भी पेंशन अमाउंट हम डिसाइड करते हैं। लेकिन NPS की जो स्कीम है उसके अंदर जो टीयर वन स्कीम है वहाँ पर जो भी लमसम अमाउंट हमारी जो है एक्यूमुलेट हो जाएगी at the time of maturity, मतलब साठ साल अचीव होने के बाद अगर हम चाहे तो 60 percent of our lump sum amount हम ले सकते हैं at the time of our maturity एक समय में ही। इसका मतलब ये हुआ कि NPS में अगर हम चाहें तो अपने कंट्रीब्यूशन में से अपने पैसों को निकाल सकते हैं at the time of maturity, लेकिन Atal Pension Yojana में हम अपने पैसों को नहीं निकाल सकते, तो इसे भी गौर करना आपके लिए ज़रूरी है। Atal Pension Yojana में पेंशन फिक्स है, NPS में पेंशन फिक्स नहीं है। Atal Pension Yojana में हम कुछ भी पैसे लमसम के तौर पर नहीं ले सकते at the time of maturity, लेकिन NPS में at the time of maturity अगर हम चाहें तो अपनी लमसम अमाउंट में से साठ परसेंट अमाउंट उसी समय ले सकते हैं। फोर्थ डिफरेंस है टैक्स लाइबिलिटी। Atal Pension Yojana में हमें कुछ भी टैक्स लाइबिलिटी नहीं दिया जाता है। Atal Pension Yojana में जो भी हम कंट्रीब्यूट करते हैं वो फुल्ली की फुल्ली टैक्सेबल होती है और जो भी अमाउंट हमें मिलेगी वो भी टैक्सेबल होती है। लेकिन NPS में टैक्स लाइबिलिटी हमें मिल जाती है। NPS की जो टीयर वन अकाउंट है वहाँ पर जो भी अमाउंट एक्यूमुलेट हो जाती है वो टोटल फुल्ली की फुल्ली जो भी अमाउंट है वो पूरी की पूरी टैक्स फ्री अमाउंट है। और जैसे कि मैंने आपको पॉइंट नंबर थ्री में बताया, जब हम एक्यूमुलेट अमाउंट में से साठ परसेंट ले लेंगे तो वो भी फुल्ली की फुल्ली टैक्स फ्री हो जाएगी और जो चालीस परसेंट से हमें पेंशन मिलेगी उस पर भी हमें कुछ भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। तो टैक्स लाइबिलिटी की अगर बातें करें तो NPS में हमें टैक्स रिबेट मिल जाती है, लेकिन Atal Pension Yojana में हमें टैक्स रिबेट नहीं मिलती है। पांचवी डिफरेंस है प्रीमेच्योर विड्रॉल। NPS की जो टीयर टू अकाउंट है उससे अगर हम चाहें तो जब चाहे तभी अपने पैसों को वहां से निकाल सकते हैं। ये एक प्रकार की जिस तरह से हम म्यूचुअल फंड की एसआईपी खोलते हैं ठीक उसी प्रकार की इन्वेस्टमेंट होती है। हमें जब चाहे हम अपने पैसों को वहां से निकाल सकते हैं। लेकिन Atal Pension Yojana में जो भी हम कंट्रीब्यूशन करते हैं उस कंट्रीब्यूशन को हम पैसे नहीं निकाल सकते। अंडर सर्टेन केसेस जैसे कि डेथ हो जाए या फिर कुछ क्रिटिकल इलनेस हो जाए तो उस केस में हम पैसे निकाल सकते हैं Atal Pension Yojana से, लेकिन under normal cases Atal pension Yojana से हम अंडर एनी सर्कमस्टेंसेस पैसे नहीं निकाल सकते। छठी डिफरेंस है टाइप ऑफ अकाउंट। NPS में हमें दो प्रकार की अकाउंट को चूज करना पड़ता है। अगर हम एक सर्विस होल्डर है तो हमें by default tier one account को लेना ही पड़ेगा, और अगर उसके ऊपर अगर कुछ हम कंट्रीब्यूट करना चाहे तो हम टीयर टू अकाउंट को भी ले सकते हैं। और अगर हम एक ऐसे व्यक्ति है जिसको टीयर वन अकाउंट जिसका नहीं है लेकिन फिर भी हम टीयर टू अकाउंट में डायरेक्टली सब्सक्राइब कर सकते हैं अंडर NPS.
लेकिन जो Atal Pension Yojana है उस पर हमें सिर्फ एक ही अकाउंट को चूज़ करना पड़ता है और वो अकाउंट है पेंशन के बेसिस पर। हम जितने भी पेंशन को लेंगे, जितने भी पेंशन अमाउंट लेंगे, उसी पेंशन अमाउंट के हिसाब से हमारी एक चार्ट होगी जो कि हमारी एज की और हमारी पेंशन अमाउंट के बेसिस पर होगी और उस चार्ट के बेसिस पर ही हमें कंट्रीब्यूट करते रहना पड़ेगा। तो इस तरह से अगर टाइप्स ऑफ अकाउंट की बातें करें तो NPS में हमें दो प्रकार की अकाउंट मिल जाती है चूज़ करने के लिए, लेकिन APY में हमें एक ही प्रकार की अकाउंट मिलती है और उसे भी हम लेना ही पड़ेगा अगर हम डिफ़ॉल्टली उसे ही ले लेना पड़ेगा। सातवीं है इन्वेस्टमेंट की चॉइस। अगर हम एक NPS में कंट्रीब्यूट करते हैं तो हमारे पास एक चॉइस होती है हम किस अकाउंट में कंट्रीब्यूट करें, टीयर वन अकाउंट में या फिर टीयर टू अकाउंट में। अगर हम एक ऐसे इन्वेस्टर है जिसको पैसे की ज़रूरत पड़ सकती है थोड़े समय के बाद, तो टीयर टू अकाउंट में कंट्रीब्यूट करना ज़्यादा अच्छा है NPS में, क्योंकि वहाँ हम जब चाहे तब पैसे अपने निकाल सकते हैं। लेकिन अगर Atal Pension Yojana की बातें करें तो हमें यहाँ कुछ भी चॉइस ऑफ इन्वेस्टमेंट नहीं मिलता है, एक ही अकाउंट है और उसी अकाउंट में हमें इन्वेस्ट करना है अपनी पेंशन अमाउंट और अपनी एज के हिसाब से। और जो लास्ट डिफरेंस है वो है गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन। Atal Pension Yojana में गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन होता है और जो भी बैंकिंग है वो पूरी की पूरी गवर्नमेंट के द्वारा की हुई होती है। जितने भी हम कंट्रीब्यूट करते हैं उस पर थोड़ा सी कंट्रीब्यूशन गवर्नमेंट भी कर देती है और उसके बेसिस पर हमें जो भी पेंशन अमाउंट है at the end of our term हमें पेंशन मिल जाती है Atal Pension Yojana में। लेकिन NPS अकाउंट में गवर्नमेंट की कुछ भी कंट्रीब्यूशन नहीं होती है। अगर टीयर वन अकाउंट है तो जो एम्प्लॉयर है, जहां हम नौकरी कर रहे हैं, तो एम्प्लॉयर हमारी जितने भी कंट्रीब्यूशन होगी सैलरी की उसके मुताबिक कंट्रीब्यूट कर देती है। और टीयर टू अकाउंट में तो एक भी रुपये कंट्रीब्यूशन नहीं होता है, जो भी हम इन्वेस्ट करते हैं उसी को इन्वेस्टमेंट के तौर पर यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर गवर्नमेंट की एक भी रुपये इन्वेस्टमेंट नहीं होती है। ले तो अगर इन्वेस्टमेंट की बातें करें तो APY में गवर्नमेंट की थोड़ी बहुत इन्वेस्टमेंट रहती है, लेकिन NPS में तो एक परसेंट की भी इन्वेस्टमेंट नहीं रहती है। तो ये थी basic information between Atal pension Yojana और National Pension Scheme की। अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जिसको थोड़े पैसे Atal Pension Yojana में रखना है और NPS में भी कंट्रीब्यूट करना है तो आप दोनों ही कर सकते हैं, इसके लिए कुछ भी ऐसी बाधाएं नहीं है। एक व्यक्ति NPS और Atal Pension Yojana दोनों में ही अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकता है और दोनों की ही पेंशन का फ़ायदा उठा सकता है, तो उस पर कुछ भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है, तो इसे भी गौर रखिएगा। लेकिन मेरे हिसाब से अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो जिसकी उम्र तीस सालों से नीचे है तो NPS की टीयर टू अकाउंट आपके लिए फ़ायदेमंद है, क्योंकि यहाँ पर जो भी पैसे है वो मार्केट में इन्वेस्ट होगा और मार्केट में जो इन्वेस्टमेंट लॉन्ग टर्म के लिए ये काफ़ी अच्छी आपको रिटर्न भी प्रोवाइड करेगा। अगर इसकी कंपैरिजन हम APY के साथ कर ले, क्योंकि APY में जो पेंशन अमाउंट है वो फिक्स है, तो इस हिसाब से अगर आपकी उम्र 18 साल से 30 साल के बीच है और आपकी इन्वेस्टमेंट होराइजन काफ़ी लंबी है तो आप आंख मूंद कर NPS की टीयर टू अकाउंट में अपनी कंट्रीब्यूशन को स्टार्ट कर लीजिएगा। और अगर आपके घर में कोई ऐसा व्यक्ति है जिसकी उम्र का, जिसकी आय काफ़ी नीची है, तो आप उनके लिए एक APY का APY अकाउंट खोल लीजिएगा, क्योंकि पाँच हज़ार रुपये तो मिलेंगे तो उनको भी वो काफ़ी काम में आएगी। आशा है इस वीडियो से आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा और अभी आपके मन में अगर NPS और APY के प्रति कोई डाउट्स थे तो क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको इस वीडियो से कुछ फ़ायदा पहुंचा है तभी आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, जिससे कि मेरे ऐसे ही नए वीडियोस की नोटिफिकेशन तुरंत आपके पास मिल जाया करेगी। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.